दोस्तों Total solution milan में आप लोगों को फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो HAVELLS कंपनी का 10W LED bulb के ऊपर है। तो दोस्तों ये एलईडी बल्ब बिल्कुल डेड है, ये देखिए हमने सीरीज में इसका कनेक्शन दिया था। तो दोस्तों इस एलईडी बल्ब को आहिस्ता आहिस्ता करके हम नाइफ के मदद से खोल लेते और इसके बाद देखेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आता है और उसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। और दोस्तों देखिए ये एम सी पी सी भी हमने खोल लिया है और इसमें एक एलईडी जो है काला पड़ गया है, मतलब ये फूक गया है। अगर सारा एलईडी जो है थोड़ा थोड़ा करके काला पड़ता है तो उस टाइम जो है इसका ड्राइवर सर्किट सही रहता है, लेकिन जब एक एलईडी फूक जाता है तो उसमें क्या होता है, अंदर का जो कंडेंसर रहता है दोस्तों 100 वोल्ट का या 100 माइक्रोफैराड का, तो वो कंडेंसर ख़राब हो जाता है। और वो कंडेंसर ख़राब होता है तभी जब इसके अंदर जो आईसी रहता है दोस्तों, मेन आईसी जो रहता है, वो आईसी के अंदर शॉर्ट सर्किट के कारण जो है ज़्यादा वोल्टेज निकल जाता है, 100 वोल्ट से ज़्यादा निकलता है। तो इसी कारण जो है कंडेंसर गर्म होके वो फट जाता है और इसका इलेक्ट्रोलाइट बाहर निकल जाता है। और उसी टाइम क्या होता है, इसका जो एलईडी है वो भी फूक जाता है। तो इसका कंडेंसर को एक बार हम चेक करके देख लेंगे। तो अगर एलईडी जो है धीमे ग्लो करता है तो उस टाइम क्या होता है, इसका ड्राइवर सही रहता है। तो देखिए इस कंडेंसर का ऊपरी वाला हिस्सा जो है फूल गया है और इससे इलेक्ट्रोलाइट बाहर निकल गया है। तो इसमें जो है दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम आता है जब इसका मेन आईसी जो है अंदर से शॉर्ट हो जाता है और आगे ज़्यादा वोल्टेज निकल जाता है दोस्तों, 100 वोल्ट से ज़्यादा, तो उस टाइम क्या आता है, कंडेंसर बहुत ही हीट हो जाता है। तो ऐसा आ, होने से आप इसमें इस ड्राइवर को नहीं चला सकते हो, तो इसमें आपको ड्रॉप सर्किट लगाना पड़ेगा, नहीं तो इसका जो मेन आईसी का कनेक्शन है उसको काट के, मतलब मेन आईसी को हटा के और दूसरा जितना भी कंपोनेंट है उसको हटा के सिर्फ इसमें कंडेंसर लगा हुआ रहेगा और डायोड लगा हुआ रहेगा। और इसमें आप 105 जे का 400 वोल्ट कैपेसिटर जो रहता है नॉन पोलर, तो उसको लगा के आप इस एलईडी बल्ब को रिपेयर कर सकते हो। तो ये देखिए हमने 100 वोल्ट और 100 माइक्रोफैराड का कंडेंसर ले लिया है और एक हमने एमसीपीसीबी ले लिया है 9 वाट का। तो इसको हम इसमें सेट करेंगे। तो दोस्तों इसमें लाइन देने के बाद अगर कंडेंसर हीट होता है तो उस केस में इस ड्राइवर नहीं चलेगा, इसको हमको आरसी ड्राइवर बनाना पड़ेगा, नहीं तो इस ड्राइवर को हटा के जो ड्रॉप सर्किट मिलता है तो उसी को हमको लगाना पड़ेगा। तो इस कंडेंसर को हम लगा देते हैं, जो कंडेंसर है उसको हटा दिया है हमने। तो इसके बाद इसमें लाइन देके देखेंगे दोस्तों, अगर इसका आईसी सही रहता है तो कंडेंसर हीट नहीं होगा, और अगर इसका आईसी में प्रॉब्लम होता है तो कंडेंसर बहुत ही हीट होगा, बहुत ज़्यादा हीट होगा। तो हीट के कारण जो है फिर से कंडेंसर फूक जाता। तो दोस्तों इसके अंदर जो एमसीपीसीबी रहता है उसमें अगर जितना भी एलईडी रहता है वो थोड़ा-थोड़ा काला पड़ जाता है, तो उस टाइम क्या होता है आपका सर्किट सही रहता है, या इसके अंदर अगर कोई एलईडी थोड़ा सा काला पड़ जाता है ज़्यादा तो उस टाइम भी इसके अंदर जो है आपका ड्राइवर सर्किट जो है सही रहता है। लेकिन जब एक एलईडी आपका काला पड़ जाता है ज़्यादा, जो कि जल गया है ऐसा या फूक गया है, तो उस टाइम क्या होता है इसके अंदर जो मेन आईसी है वो ख़राब रहने का चांस रहता है और इसका कंडेंसर भी आपको फूका हुआ मिलेगा या बहुत ही फूला हुआ मिलेगा, उसका इलेक्ट्रोलाइट बाहर निकल जाता है। तो इसी केस में आपको क्या करना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा और आपको ऐसे ही काम करना पड़ेगा, नहीं तो आपका जो कंडेंसर रहता है दोस्तों उसको आप चेंज करके लगा दोगे तो हीट के कारण फिर से वो ब्लास्ट हो जाएगा। तो आपको इसको बाहर में रख के ही इसमें सीरीज कनेक्शन दे के देखना पड़ेगा। तो देखिए मैंने अब 9 वाट का एमसीपीसीबी लगा दिया है, जो कि 10 वाट का एलईडी बल्ब है इसमें। तो अब इसको हम सीरीज में कनेक्शन दे के देखेंगे दोस्तों। और इसके ऊपर जो एमसीपीसीबी था वो थोड़ा दूसरा टाइप का था, तो इसमें हम क्या करेंगे, प्लस के मदद से इसका जो दो पिन है नेगेटिव और पॉजिटिव का, उसको थोड़ा हम टेढ़ा कर लेंगे। टेढ़ा करके हम एमसीपीसीबी में सोल्ड कर देंगे। ऐसे करके ये देखिए प्लस से मुड़ के थोड़ा थोड़ा करके हम मोड़ देंगे, आ, दोनों पिन एक साथ शॉर्ट ना हो जाए। अब जो है हम सोल्डर कर देंगे तो इसमें टिका रहेगा और हमारा एलईडी बल्ब जो है दोस्तों वो जलता रहेगा। लेकिन इसको लाइन देने के बाद अगर इसका कंडेंसर हीट होता है तो उस टाइम इस ड्राइवर नहीं चलेगा। तो हम इसको अच्छे से सोल्ड कर लेते, नेगेटिव को नेगेटिव के साथ और पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ। तो उसके बाद जो है इसमें हम सीरीज कनेक्शन देंगे 220 वोल्ट का, तो उसमें हमको देखना पड़ेगा। तो ये देखिए हम थोड़ा थोड़ा करके इसको एडजस्ट करके जो पिन है नेगेटिव और पॉजिटिव को उसको हमने टेढ़ा कर लिया है सही से। अब इसको हम सोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए हमारा सोल्डरिंग जो है वो बन गया है। अब इसको हम कनेक्शन देके देखेंगे दोस्तों ये जलता है कि नहीं। तो अगर ये जल जाता है तो ऐसे ही है, नहीं तो एम सी पी सी बी को हमको हटाना पड़ेगा और एलईडी बल्ब को पूरा खोलना पड़ेगा और इसके अंदर जो है पीएफ कैपेसिटर लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों जैसे देखा अब एलईडी बल्ब नहीं ग्लो हो रहा है, तो इसके अंदर जो है इसका मेन आईसी जो था वो ख़राब था, तो हम उसको हटा के इसके अंदर पीएफ कैपेसिटर लगा के इसको आरसी ड्राइवर बना दिया है। अब मेरा जो
तो दोस्तों अगर आरसी ड्राइवर क्या है आप जानना चाहते हो तो मेरे चैनल का playlist में चले जाओ, वहीं पे आपको एलईडी ड्राइवर रिपेयरिंग की ढेर सारा वीडियो मिल जाएगा। तो उस वीडियो को देख के आप जान सकते हो आरसी ड्राइवर क्या है और उसको कैसे आप नाइन वाट, टेन वाट या ट्वेल्व वाट, पंद्रह वाट, बीस वाट में आप थर्टी वाट में आप यूज़ कर सकते हो। तो आरसी ड्राइवर को यूज़ करके आप आसानी से किसी भी एलईडी बल्ब को रिपेयर कर सकते हो और भी घर बैठ के, उसमें आपको टेक्नीशियन होने की ज़रूरत नहीं है। तो okay, thank you watching my.